बड़ी खाबर तूसरे चरण में गजब हो गया पंपर वोटिंग हुई है पाड मेर में सबसे ज्यादा मतदान इन 13 सीटों पर साम 5 बजे तक ही 69.19 फीसदी वोटिंग हो गई थी यह वोटिंग पहले चरण से ज्यादा है और देश की सबसे होड सीट बनी हुई है पाड मेर सीट इस बार यहाँ पर 5 बजे तक ही 70 फीसदी मतदान पूरा हो चुका था और लोगों में जबरदस्त उत्साह देखने को मिला सबसे पहले तो 5 बजे तक का यह मतदान परतिसत देखिए जेसल मेर बाड मेर में ही नहीं बलकि बांस वाडा चितोड़गर्ड कोटा जोदपूर सभी जगों पर अच्छा मतदान हुआ है और साम को जब 7-8 बजे तक फाइनल रिपोर्ट जारी होगी कि इ दूसरे चरण में बंपर वोटिंग ने भी कई नेताओं के होस उडा दिये हैं राजस्तान चुनाओं में पहले चरण के बाद दूसरे चरण की सीटों पर भी फलोदी 60 बाजार के सटोरियों की आज विशेस नजर थी फलोदी वालों ने दूसरे चरण के बाद भी ताजा भावचारी कर दिये हैं जिसकी वज़े से कई नेताओं की चिंताएं बढ़ गई है और कई नेताओं को फलोदी 60 बाजार ने नतिजों से पहले ही खुस कर दिया है कौन से नेताओं की धड़कने बढ़ गई है और कौन से नेताओं का समीकरन बिगड़ गया है जानेंगे लेकिन उसे पहले कुछ बड़ी अपडेट देखिए राजस्तान में आज लोग सभा चुनाओं के दूसरे चरण में 13 सीटों के लिए वोटिंग हो चुकी है जोदपूर, बाडमेर, पाली, जालूर, राजसमंद, अजमेर, भीलवाडा, चितोडगड, उदेपूर, पांसवाडा, टोंक, सवाई, माद्दोपूर, कोटा, जहलावाड, 12 सीट इसमें सामिल है इन सीटों पर कुल 152 उम्मीदवार मेदान में हैं, जिनकी किस्मत आज EVM में केद हो गई है अब बात करेंगे दूसरे फेस की इन 13 सीटों पर कौन मजबूत है, कौन कमजोर है, और फलोदी 60 बाजार का नया अंकलन इन सीटों को लेकर क्या है क्योंकि चुनाओं से ठीक पहले दो बड़े उलट फेर हुए हैं, एक तो बाड मेर में चुनाओं से ठीक पहले हनुमान बेनिवाल की पार्टी RLP, यानि कि जो RLP के लोकल नेता है, वहे BJP को समर्थन दे दिया था, जिसके बाद वहाँ पर और ज्यादा चुनाओ रोचक ह गया है, वहीं चुनाओं से ठीक पहले पूर्व मुख्यमंत्री असूक गहलूत के OSD लोकेस सर्मा ने, असूक गहलूत के खिलाप मोर्चा खोल दिया था, इसका असर भी वोटिंग के दोराम देखने को मिला, और बड़ी जानकारी आपको देदू, राजस्तान में जो पह जो पहले चरण में वोटरों में सुस्ती थी, वह दूसरे चरण में बिलकुल नहीं दिखाई थी, हालंकि ज्यादा अच्छा मतदान परती सत्तों नहीं रहा है, लेकिन फिर भी पहले चरण से ठीक है, तो अब इन 13 सीटों पर मुकाबला बेहे द्रोचक हो गया है, चलिए जानते हैं, फलोदी सटा बाजार 13 सीटों पर किसकी स्तती मजबूत बता रहा है और किसकी स्तती कमजोर, फलोदी सटा बाजार के अनुसार जूत्पूर लोगसबा सीट की बात करे तो भाजपा के गजेंदर सिंग सेखावत के भाव 30 से 35 पेसे हैं, और कॉंग्रेस के करण सिंग उचियारडा का भाव एक रुपया, यानि कि यहां पर भाजिपा के गजेंदर सिंग से खवत मजबूत है, जालावाड सीट की बात करे तो यहां पर पूरुव सीएम वसुंद्रा राज्ये के बेटे दूसियन सिंग और पूरुव मंत्री की पतनी मेदान में है, जा उसरे फेज में बाड मेर लोकसबा सीट पर जिस हिसाब से वोट पड़े हैं, उस हिसाब को देखकर अब फलोदी सटा बाजार के सटोरियों ने तीनों के भाव बराबर कर दिये हैं, यानि कि यह सीट किसी के खाते में जा सकती है, यहां पर जबरदस्त वोटिंग हुई है किस के पक्स में ज़्यादा वोटिंग हुई है, यह कहना जल्द बाजी होगी लेकिन यहां पर मुकाबला टकर का है, तिनों परत्यासियों के ही भाव सेम है, जालोर लोकसबा सीट की बात करें, तो यहां असूक गहलोत के बेटे वेभव गहलोत चुनावी मेदान में है, और इनका मुकाबला भाजिपा के लुंबाराम चोधरी से होगा, इस सीट पर फलोदी सटा बाजार सुरू से ही बीजेपी को आगे बता रहा है, और आज भी वेभव गहलोत के भाव ज्यादा है लुंबाराम चोधरी से, यानि कि लुंबाराम चोधरी के जीतने के आसार ज्यादा है, कोटा की बात करूं तो कोटा में बीजेपी परत्यासी ओम बिड़ला की स्तती काफी मजबूत है, बांसवाडा की बात करूं तो यहाँ पर कॉंग्रेसी कारिकरता ऐसा है दिखाई दे रहे थे, क्यूंकि चुनाव परचार में खुद की पार्टी को वोट नह देने की अपील ने लोगों को मुसिबत में डाल दिया था, कारिकरताओं ने परचार से तूरी भी बना ली थी, अब डूंगरपुर बांसवाडा में बीजेपी और बीएपी में कड़ी टकर मिल रही है, कॉंग्रेस परत्यासी की उपस्तती ने मुकाबला रोचक बना दि सीटों में बाड मेर जेसल मेर सीट फसी हुई है, चालोर से वेबव कहलोत लुंबराम चोधरी को टकर दे सकते हैं और बांसवाडा में भी मुकाबला बेहद कड़ा है, इन तीन सीटों को छोड़ दे तो बाकी दूसरे चरण की 10 सीटों पर बीजेपी की इस्तती मस्बूत बताई जा रही है, यह दावा मेरा नहीं है बलकी फलोदी के साटोरियों का है, बाकी फाइनल इस्तती का पता 4 जून को ही चल पाएगा की राजस्तान में अब की वार उंट किस करवट बेटता है, अब देखे पूरी 25 लोग सबा सीटों पर चर्चा करें तो जो 19 अप्रेल को चुनाव हुए थे पहले चरण की 12 लोग सबा सीटों पर वहां पर उस समय कॉंग्रेस का उत्सा है बड़ा हुआ था क्योंकि एक तो कम वोटिंग हुई थी और माना जाता है जब भी कम वोटिंग होती है तो नुकसान सता थारी पार्टी को ही होता है, तो जो 12 लोग सब सीटों पर पहले चरण में चुनाव हुए थे उस समय चुरू जुनजनु सीट पर कॉंग्रेस का पलड़ा भारी था और अब भी भारी है जबकि गंगा नगर, पीकानेर, जैपूर, गरामीन, भरतपूर यहां पर भाजपा के इसपश्ट भाव है वही नागोर में पबला टकर का बताया जा रहा था लेकिन दूसरे चरण के जो चुनाव हुए है और जो बंपर वोटिंग हुई है जिसके बाद पूरी 25 लोगसबा सीटों पर ही राजिस्तान में एक बार के लिए समीकरन बदल गया है अब देखिए फाइनल चर्चा का निचोड निकालते हैं 25 लोगसबा सीटों पर चुनाव संपन हो चुके हैं इन 25 में से 7 सीटें एसी है जो बीजेपी के लिए सीधी चुनोती है यानि कि बीजेपी के लिए यहाँ पर चुनाव जीतना आसान काम नहीं है इन सीटों की बात करें तो पहले नमबर पर आती है चुरू लोगसबा सीट जहां भाजपा को सीधी टक कर मिल रही है और यहां पर बताया जा रहा है कि कॉंग्रेस की इस्तती मजबूत है राहुल कस्वा भाजपा के लिए चुनोती साबित हो सकते हैं दूसरे सीट की बात करें तो जुन जुनू यहां पर भी बताया जा रहा है कॉंग्रेस का पल बी मामला फसा हुआ है यहां कोंग्रेस और आरलपी का गटबंदन है हनुमान बेनिवाल ज्योती मिर्धा को सीधी चुनोती दे रहे हैं ज्योती मिर्धा के लिए भी यह सीट निकालना उतना आसान नहीं है और बाड मेर जेसल मेर लोकसाबा सीट की बात करें जो सबसे होट स सीट पर चुनाओ जीतना तो बीजेपी और कोंग्रेस से दोनों के लिए ही पहुत बड़ी चुनोती है यहां पर सीधा तिरकोन ये मुकाबला है रमींदर सिंग भाटी मेदान में है जिस वज़े से इस सीट पर कुछ भी कहना अभी जल्दबाजी ही होगी तो देखे आप आपको बता दूं यह फाइनल सेर्वे नहीं है यह तो एक चर्चा है जो मेडिया में हो रही है सटोरियों के बीच हो रही है अंतिम फेसला 4 जून को ही होगा और जैसा कि मैं आपको हर बार बताता हूं 4 जून को जो फेसला आएगा वह वाक्याई में चोकाने वाला आएग और जो नतीजे आएंगे वह सब को हेरान कर सकते हैं हो सकता है कॉंग्रेस के खाते में अपकी बार कई सारी सीटे जा सकती है और यह भी हो सकता है अपकी बार बीजेपी के खाते में पूरी की पूरी 25 सीटें भी आ सकती है यानि कि सच्चाई का पता जब 4 जून को मत पेट खोली जाएगी तब ही 12 बज़े तक चल जाएगा कि कोन कितना पानी में है और कोन कितना बाहर